नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल देव जी के ट्रिक्स में तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर उत्तर प्रिदेश इस्पिसल का ट्रिक्स लगा रहे थे और यहाँ पर आज हम लोग पढ़ने वाले हैं सांस्क्रियति जलाक अर्थात कला उस ये तो आप लोग दोनों चैनल को अटर इस्पिसल करा रहे हैं सांस्कूल के हमारे प्रियास है क्या आपके पूरी सलेवस को हम याँ पर समाच कर देते ठीक है तो आप लोग दोनों चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए और वहाँ भी आपकी यूपी लगबग कम्प्लेट कर दी गई है रिवीजन के तौर पर यहाँ पर आपकी चलाई गई है ठेक है तो चलते हैं स्टार्ट करते हैं और जितने बच्चे जुट चुके हैं सब बच्चे वीडियो लाइक कर दे, सेर कर दे, सस्क्राइब एकर ले चलिए आपका पहला प्रस्न पूछा गया है कि राज्य में संस्क्रत विभाग की स्थापना कप की गई राज्य में संस्क्रत विभाग की स्थापना कप की गई वन का जवाब दीज़े यहां पर और याद रखेगा कि राज में संस्क्रत विभा की स्थापना की गई थी आपके option right up के B आपके 1957 में ठीक है option right up का B सही हो जाएगा अगला question पुछा गया है भातखंडे संगीत संस्थान कहां पर है भातखंडे संगीत संस्थान कहां पर है टू का जवाब दीजिए तो यहां पर जवाब आने शुरू हो गए है और बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं यहां पर option right up का B हो जाएगा आपके लखनों में ठीक है अगला है राज ललित कला अकादमी कहां पर है थ्री का सही जवाब दीजिए यहां पर और थ्री का यहां पर बिल्कुल सही जवाब है option right up का B आपके लखनों में ठीक है लखनों में अगला कोश्यन जो उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी के स्थापना कप की गई उत्तर प्रदेश संगीत नाटक चलिए अगला है आयोध्या सूध संस्थान के स्थापना कप की गई पांच के जवाब दीजिए आयोध्या सूध संस्थान के स्थापना कप की गई चलिए यहां पर 5 का option right आपका जो हो जाएगा वो आप जाएगा option right आपका फर्स्ट हो जाएगा काल का है ठीक है ऑप्सन रेट अप का फस्ट हो जाएगा मौर काल का नेस्ट कोशन आप से पूछा गया है कि मंदिर निर्माड की कला का विकास किस काल में हुआ था सेवन का जवाब दीजे चले यहां पर बिल्कुत सही जवाब है जो मंदिरों का निर्माड हुआ था वो रवाज़ का पर है 8 का जवाब दीजे तो बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं जंजिरी और लाल दर्वाज़ है आपके जोनपूर में ऐप्सन रेट आपका जवाब दीजे और आप सबको पता होगा यह कोर्षिन आपका पूछा भी गया था यह आपके option right आपके फर्स्ट आपके लखनों में वेरी गुड आपके लखनों में अगला है कि मद्यकाल में उत्तर प्रदेश की मुख चित्रकला जो सैली थी वो आपकी कहां पर थी ये थी option right आपके आगरा में ठीके चले नेस कोर्शन को आते हैं कोर्शन आप से एगला पूछा गया है कि किस मुगल बादसा ने चित्रकारी के लिए अलग विभाग की स्थापना किया था चले यहाँ पर यारक जवाब दीजे आपके चित्रकला के लिए मुगल काल में अलग विभा की स्थापना किया था किस ने तो यह किया था आपकी option right up के भी आपके अकबर ने किया था ठीक है किस ने किया था आपके अकबर ने किया था next question कि किस मुगल बाधसा की काल में चित्रकला अपने चरमोट्सो पर आपके पहुँच गई थी 12 का जवाब दीजए और ये वही कोशन बहुत बार आपका पूछा गया है तो याद रखेगा कि जहांगीर का काल था यहाँ पर आपके चित्रकला आपकी चरमोट्सो पर आपके कहिए सकती चर्मोटसब आपके पहुँच गई थी ठीके अगला है कि किस मुगल वास्ता की समय चित्रकारों को सरच्छन मिलना बंद हो गया था तो चित्रकारों को सरच्छन मिलना बंद हो गया था ये किस समय तो ये आपके सासन थे आपके औरंग जेब बिल्कुल सह जवाब आ रहा है सभी का D नमबर हो जाएगा औरंग जेब हो जाएगा नेस्ट कोश्चन आधुनिक चित्रकला का प्रारम कब से माना जाता है चवदक जवाब दीजे चले यहां पर विल्कुल सही जवाब है option right क्यां पर हो जाएगा ए नमबर आपके 1911 से ठीक है 1911 से अगल रखेगा कहां पर है वारान रसी में बच्चे लखनों में ही जवाब दगा लगा देते हैं बलकि अंसर क्या हो जाएगा आपके वारान रसी में नेस्ट कोश्चन नाट सास्त की रचना किसने किया था 16 जवाब दीजे चले यहां पर 16 का जवाब हो जाएगा option right आपका मारत मुनी ने अगला है अमीर खुसरो का जन्म किस जन्मपद में हुआ था 17 जवाब दीजे अमीर खुसरो का जन्म किस जन्मपद में हुआ था 17 जवाब दीजे बिलकुर सई जवाब आ रहा है यह आपके एटा के कास गंज option right आपकर सी आपके कास गंज में हुआ था ठीक यहां पर जवाब हो जएगा option आपका B, यहां पर आपके सामवेत को, संगीत का जनक आपका माना जाता है, ठीके, चले अगला question पुछा गया है, कि उत्तर प्रदेश को कितने सांस्कृतिक छित्रों में बाटा गया है, 19 का जवाब दीजे, फटा फट अंसर दीजे वाई, भारतेंद्र नाटक अकादमी कहां वर्षती थे, 20 का जवाब दीजे, यहां दर कि भारतेंद्र नाटक अकादमी आपके कहां पर है, लखनो में, ठीके, लखनो में, और इसके पहले भी जो question आपका आया था, यहां पर कौन सा आया था, देख ले तोड़े, भारत कला भवन था, ठीके, देखो question अमको भी confuse कर रहा था, चले, next question, कि देवगड का दसा अतार मंदिर किस जनपद में है, देवगड का दसा अतार मंदिर कहां पर है, यह भी question बहुत बार पूचा गया है, तिया पर 21 का option right up का B हो जाएगा, ठीके, जासी में, ठीके, जासी में, option right up का B हो हो जाएगा, तो 22 का option right up का C हो जाएगा, आसीत कुमार हलदार, ठीके, C नमबर आपका हो जाएगा, आसीत कुमार हलदार थे, next question आप से पुचाया है, कि में, दूदॉट संकला किस ने चितरत किया था, तेस का जवाब दीजे, तो बाई, में, संकला जो किया था, वो आपक का सी सही हो जाएगा ठीक है चलिए अगला है कि जन जाती एवं लोग कला संस्क्रच संस्थान की स्थापना की गई ओन में भारती कला परिशत किस जनपद में है 25 का ओप्शन राइट आपका यहां पर बिल्कुत सही जवाब है आपके वारान रसी में ठीक है वारान रसी हो जाएगा अंसर आपका D हो जाएगा अगला है कला एवम सिल्प महाविद्याले के किस प्राचार ने ग्राफिक विद्या प्रारम की थी तो गई ग्राफिक विद्या किस ने प्रारम किया था जवाब दीजे भाई यहाँ पर कलायूं सिल्प महाद विद्याले की जो प्राचारे थे ग्राफिक विद्या प्रारम की किस ने किया था 26 को उप्शन राइट आप कभी हो जाएगा ललित मोहन ने नेस्क कोशन आप से पूछा गया है कि अथा कोस्टर प्रदेश विद्यान सबा में किसने भित्ती चित्र चित्रित किया है 27 के जवाब दीजे तो यहाँ पर जवाब हो जाएगा सिनमर जगनात मुरलीधर ठीक है जगनात मुरलीधर next question कि उत्तर प्रदेश जैन विद्या सूथ संस्थान की स्थापना कब की गई 28 की जवाब दीजे चलिए आँपर 28 का उप्स्थान राइट आपका हो जाएगा 1990 में ठीके तो आपके जैन विद्या सूथ संस्थान की उत्तर प्रदेश में 1990 में की गई थी अगला कोशन पुछा गया यहां पर कि अटाला मस्जिद उत्तर प्रदेश की किस जनपद में है 29 का जवाब दीजे भई 29 का सही जवाब क्या हो जाएगा तो आपके जौन पूर में है वेरी गूड ऑप्सन राइट अप कसी हो जाएगा जौन पूर में है 30 का जवाब दीजे वेरी गूड ऑप्सन राइट अप को फरस्ट हो जाएगा आपके अगबर ने करवाया था ठीके अगबर ने नेस कोशन रंग मंडल की स्थापना कब की गई जवाब दीजे फटा फट चले बिलकुछ सही है अंसर आपके यहाँ पर C हो जाएगा 1988 में आपके रंग मंडल की स्थापना की गई थी नेस कोशन की किसे कला एवम सिल्प महाविद्याले का सूरी कहा जाता है 32 का जवाब दीजी यहाँ पर चले 32 का उप्सन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर डी नमबर आपके सुधरी रंजन को याद रखे किसको आपके सुधरी रंजन को कला और महविद्याले का सूरी कहा जाता है ठीके नेस कोशन आप से एकला पूछा गया है कि प्रिशिद्ध चित्रकार चमन सिंग चमन किस जनपत के निवासी थे जो आपके चित्रकार है चमन सिंग चमन ये किस जनपत के थे 33 का जवाब दीजिए याँ पर और 33 का सई जवाब हो जाएगा आपके अंसर आपका एक मेरट से इसका जवाब ए राए बिलकुर सई है मेरट हो जाएगा नेस कोशन कि प्रख्याद चित्रकार अमरता सेरगिल किस जनपत की है जो आपके चित्रकार है अमरता सेरगिल ये किस जनपत से सम्मन दित है 34 का जवाब देना आपको तो बिलकुर सई जवाब है ये है अंसर आपका D आपके गोरक पूर से है ठीक है D नमबर गोरक पूर से है नेस कोशन की पराजय की पीड़ा नामक चित्र के चित्रकार कौन है 35 की जवाब दीजे पराजय की पीड़ा नामक चित्र के चित्रकार कौन है ये सभी UP के ही आद रखना तो 35 का सई जवाब हो जाएगा ओप्सन B आपके रामचंद सुकल है ठीके पराजे की पीड़ा नमक चित्र के चित्रकार आपके राम चंद सुकल आपसन राइट आपका भी हो जाएगा चले अगले अगला कॉर्शन है कुम्ब का मेला उत्तर प्रदेश के किस जनपद में आयुद किया जाता है या आयुद होता है चले अगला है ख्याल जो गयन सैली के प्रतपादक आपके कौन है तो आपसन राइट आपका डी हो जाएगा अमीर खुसरो बहुत सही बिलकुत सही जवाब आ रहे हैं अमीर खुसरो नेस कोशन के उत्तर प्रदेश में इस्थापत तिकला के सबसे प्रचीनतम नमूने किस काल के मिलते हैं जो उत्तर प्रदेश में इस्थापत तिकला है उसके सबसे प्रचीनतम जो नमूने मिलते हैं वो किस काल के मिलते हैं 38 का जवाब दीजिए यहां पर चलिए यहां पर 38 का बिल्कुछ सही जवाब है आपके अंसर आपका A more recall में ठीक है more recall के आखे मिलते हैं Next question कि स्थापत के सरकी सहली का उत्करष्ट नमूना है स्थापत के सरकी सहली का उत्करष्ट नमूना जवाब का है तो क्रष्ट नमूना जो दिखाई पड़ता है किसमें दिखाई पड़ता है यह है आपके 18 मस्जिद में ठीक है आपसन रइट आपका C हो जाएगा ठीक है Next question धुरूपद मेले का आयोजन कहा होता है धुरूपद मेले का आयोजन कहा होता है 41 जवाब दीजे स्वामी हर्दास जी का जन्म कहा हुआ था 71 का जवाब देना है तो याद रखे स्वामी हर्दास जी का जन्म आपका हुआ था आपके अलीगड में ठीक है 41 को अप्शन रइट आपका C आपके अलीगड में हुआ था 42 का जवाब दीजे याँ पर तो भई लखनाव सहली की जो आपके है या आपके है आसित हलदार ठीके अंसर आपका यह हो जाएगा आसित हलदार है आपके लखनाव सहली के प्रणेटा 43 का जवाब दीजे याँ पर 43 का जवाब दीजे याँ पर यहाँ पर बिलकुछ सही जवाब है पुसन रइट उप कबी हो जाएगा आगरा ठीके आगरा यह पर जहिए बिलकुछ सही जवाब आ रहा है यहाँ पर सही आपसन का हो जाएगा D. नंबर आपके अमीर खुसरो कला की दरश्टी से किसका शासनकाल अवद का स्वण युग था, देख सकते हैं यह question बोहत बाई पूछा गिया है, कि कला की दरश्टी से किसका 듣 अवद का स्वण युग था यहाँ पर 45 को option right आपका हो जाएगा फिल्कुत सही जवाब है ए नमबर वाजिद अली सा का जो काल था यह आपके कह सकते हैं अवद कर सोड़ युक का आ गया था ठीक है ए नमबर आपका सही हो जाएगा next question मेरट जनपद में आलमगीरपूर से प्राप्त पुरा तात्विक सामागरी प्रतिविम करती है तो जो आपके मेरट जनपद में आपका आलमगीरपूर है वहाँ से आपके पुरा तत्त समाद्री जो प्रिम मिली है वो आपके किस काल की है किस संसकर्ष से है तो 46 का सही जव पुरातात्विक एवं कलात्मक निद्की देख देख करने के लिए इस थापिस संस्कत विभा के कारियों में कौन सा कारिश समलित नहीं है यहां पर देश सकते हैं कि अधियासिक पुरातात्विक एवं कला निद्की देख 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 में जो आपका नहीं सामिल है वो आपका कुछ साही जवाब आ रहे हैं यहां पर option right आपका जो हो जाएगा 48 का वह आपका हो जाएगा answer right answer आपका हो जाएगा a number यह आपका मुझबफर नगर है ठीक है किराना घराने का जो मूल निवास है वह आपका कौन है सब्सक्राइब आपका मुझबफर नगर है अतरावली Fergusonर का मूल इस्थान पर है अतरावली घराने का मूल इस्थान आपके बुंदेल से सम्मंदी थे 50 option right कौन सा हो जाएगा option आपका D सही हो जाएगा next question आप से पूछा गया है कि निमलिखित में से कौन एक उत्तर प्रदेश का लोक गीत नहीं है 51 का जवाब दीजी यहां पर चरे यहां पर 51 का बिल्कुछ सही जवाब है कि देखो जो आपका ढोला मारू है यह आपकी उत्तर प्रदेश का नहीं है बलकि बिरहा कजरी और रसिया यह आपके उत्तर प्रदेश से सम्मंदी थे ठीक है चले अगला है कि निमलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है कौन एक सुमेलित नहीं है यहां पर 52 अंसर देखते हैं 52 नंबर में जो कि आपका देख सकते हैं जो आपका है देवा आपके बारा बंकी में बिलकुल सही है आला जो आपका है आपके महवबा में कर्मा कर्मा आपके मतुरा में नहीं है यह आपकी मिर्जापूर साइड में आपका होता है ठीके और कजिरी आपका मिर्जापूर जो दिया गया है ठीके इस प्रकास यहाँ पर आपका स्थी नमब आपका यहाँ पर सही नहीं है ठीके यहाँ के पुरवान्चल साइड में आपका होता है ठीके अगला है कि आचार नरेंद द्यो अंतरास्टी बौध वीद्धा सोजद सनस्थान कहाँ पर है आचार नरेंद दियो अंतराश्टी बौध विद्धा सोज संस्थान का परिष्थी थे तिरपन का सही जवाब क्या हो जाएगा तो विल्कुल सही जवाब है option right अपको first हो जाएगा यह आपके लखनों में है ठीके लखनों में नेस्ट कोईशन कि वरंदावन सोज संस्थान की स्थापना कप की गए थी चाववन का जवाब दीजे वरंदावन सोज संस्थान की स्थापना कप की गए थी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा 54 का option right C हो जाएगा, 1968 में की गए थी वरंदावन सोथ संस्थान की स्थापना Next question कहई आप से कि उत्तर प्रदेश राज की अबलेखागार कहां इस्थी थे उत्तर प्रदेश राज की अबलेखागार कहां इस्थी थे 55 का जवाब देना है आपको चले यहां पर 55 का option right आप कब भी हो जाएगा आपके इलाहबाद में ठीके उत्तर प्रदेश में राज की अब लेखादार काँ पर है आपके इलाहबाद में है ठीके नेज़्स कोचिन उत्तर प्रदेश राज पुरातत्योशंगटन की स्थापना कब की गई चप rebel का जवाब दीजी यहां पर तईब बिल्कुर सफ़ायी जवाब है चप rebel का उप्सुन राइट आपके शीत उरदेश में उत्तर प्रदेश में राज पुरातत्योशंगटन की ठीक है k्यावन में नेस्टकूशन कि उत्तर प्रदेश का आधिनिक से प्रतम नाठक है उत्तर प्रदेश लोग न्रत्य कौन सा यहां पर 57 का सरवाधिक प्रिचलित लोग को न्रत्य कौन सा है चले अठावन है जवाब दीजिए और उत्तर प्रदेश का सरवाधिक प्रिचलित है आपका नोटंग की ठीके क्या है आपकी नोटंग की आपका डी सही हो जाएगा नेस्ट कोश्चन कि उत्तर प्रदेश का सरवाधिक प्रिचलित लोक गीत कौन सा है यहाँ पर लूक गीत की बात किया है और यहाँ पर आपका कह सकते हैं लूक नरत्य की बात किया था तो यहाँ पर आपका जो लूक गीत है वो आपका कौन सा हो जाएगा तो यह बिरहा है option rate आपका भी हो जाएगा बिरहा ठीके next question का आते हैं कोश्चन में आपका अगला है कर आप से धुरूपद धामार गयान सैली का प्रवर्तन किसे माना जाता है धुरूपद धामार गयान सैली का प्रवर्तन किसे माना जाता है साथ का जवाब देना यहापर तो आपके यहाँ पर हो जाएगा option right धुरूपद धामार सैली देखो ध रूपत धमार गयान सहरी आपके स्वामी हरिदास ने ठीक हो जाएगा नेस कोशन बड़ा ख्याल सहली के प्रवर्तक किसे मना जाता है एक सट का सही जवाब क्या हो जाएगा तो बड़ा ख्याल सहली के प्रवर्तक मना जाता है आपके हुसेन सरकी को किसको हुसेन सरकी को मना कबवाल बच्चा घराने का सम्मंद किस घराने से है 62 का सही जवाब क्या हो जाएगा चलिए यहाँ पर 62 का option right हो जाएगा आपका A नमबर आगरा से है ठीके आगरा कौन सा घराना वा दुरूपत गायन के लिए जनायता है 63 का सही जवाब आपका घराना आपका कौन सा है 63 का सही जवाब option right आपका यहाँ पर हो जाएगा डी नमबर यह आपका लखनो घराना है ठीके लखनो घराना नेस्ट कोराते हैं कोर्शन आपसे एगला पूछा गया है किसके काल से ठुमरी को लोगप्रीता मिलनी प्रारम हो गई थी तहां पर 64 का सही जवाब क्या हो जाएगा चले 64 का option आपका सही हो जाएगा वाजिद अली सा के समय से ठीके वाजिद अली सा के समय से नेस्ट कोर्शन 65 का जवाब दीजिए यहां पर 65 का option राइट बिल्कुछ सही है आपके किराना घराने से है नेस्ट कोर्शन कारतिक एक लोग नरत्य है तो भाई यह कहा का नरत्य है कारतिक तो भाई कारतिक जवाब का है यह है आपके option राइट आपके फर्स्ट आपके बुंदेल खंड का है ठीक है बुंदेल खंड का नेस्ट कोशन कि निम्ण से कौन सुमेलित नहीं है निम्ण से कौन सुमेलित नहीं है 67 तो यहाँ पर आपका अमीर खुसरो आपके एटा से मिर्जा गालिव आपके आगरा से हैं जोस आपके मलियाबास से रामप्रशाद बिस्मिल तो भाई रामप्रशाद बिस्मिल आपके इलहाबास से सम्बंदित नहीं है यहाँ पर आपको जवाब देना है कि यह आपके कहां से भाई कहां से रामप्रशाद बिस्मिल चले नेस कोशन कि संगीत सिच्छा हेत उत्तर प भात खंडे हिंदुस्तानी संगीत माविद्यले जवाब के लखनों में है ठीक है यहां से आपका प्रारंब हुआ ठीक है कैसे कि माविद्यले स्थापित हुआ था नेस कोशन कि उत्तर प्रदेश में राष्टी कतक संस्थान कहां पर है उत्तर प्रदेश में राष्टी कतक स अगलापों में योगदान नहीं दिया है तो कह सकते हैं कि लखनौ के शांस्कित की अगलापों में योगदान नहीं दिया है। ये हैं आपके कैसकते हैं मेहंदी ठीक है मेहंदी इन्होंने नहीं दिया है बलकि आपके ये तीन जो आपके हैं इन्होंने लखनों के सांस्कित की अकलापों में युगदान दिया है नेस कोशन आपका दिया है किनिम से कौन सुमेलित नहीं है कौन सुमेलित नहीं है तो यहाँ पर आपका 71 नमबर देख सकते हैं आला आपकी कहाँ पर है आपके बुंदेल खंड में बिरह आपके पुर्वांचल में चैती आपके रुवेल खंड में कजरी कजरी आपका आवद दिया है बलकि आपकी कहाँ पर है आपकी मिर्जपूर छेत्र में है तो इस प्रकार से या पर आपका गलत हो जाएगा D number अगला है धुरिया लोक नरत्ते है तो धुरिया लोक नरत्ते किस छेत्र का है तो ये है आपके बुंदेल खंड से 73 का सई ऑप्सन राइट आपका हो जाएगा C number बुंदेल खंड से नेस कोर्शन आपसे पूछा गया है कि निम्लिकित में से कौन सा बनारस घराने से संबंदी थे 74 का जवाब देना है बनारस घराने से आपके कौन से संबंदी थे तो याद रखिए बनारस घराने से आपके हैं मोती बाई और आपके हैं रसूलन बाई और आपकी कौन है देश्वरी देवी ये आपकी तीन जो है वो आपके बनारस घराने से अर्थात आपका B, C, D, Option राइट आपका 74 का हो जाएगा यहाँ पर आपका D नमबर यहाँ पर ठीक है तो आप लोगों ने देखा लगभग आपके 75 प्रस्णों लगभग 75 प्रस्णों को आसानी से हमने 25 कर लिया है थोड़ी सी बस फास्ट रहे हैं और आप लोगों को भी यहाँ पर फास्ट रहना है